नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका digital seva gujarat चैनल में। आज के इस वीडियो में हम स्पर्श पेंशनर का स्पर्श PPO Number कैसे निकाले इसके बारे में बताएंगे। तो दोस्तों, हम तीन प्रकार से स्पर्श के PPO Number को जान सकते हैं। तो सबसे पहले हमें हमारे पास आए हुए डिफेंस पेंशनर के स्पर्श में रजिस्टर मोबाइल नंबर वाले मोबाइल के मैसेज इनबॉक्स में जाकर हमें स्पर्श वर्ड को सर्च करना है। अगर उनका स्पर्श में से कोई मैसेज आया हुआ होगा तो वहां पर वहां उनका PPO Number जरूर होगा। अगर मोबाइल में मैसेज डिलीट हो गया है तो हमें उनके द्वारा दिए गए स्पर्श पोर्टल में रजिस्टर ईमेल पे चेक करना होगा। मोबाइल की तरह हमें ईमेल में भी स्पर्श सर्च करके ईमेल चेक करना है। अगर मोबाइल और ईमेल दोनों में चेक करके भी स्पर्श पेंशनर का PPO Number नहीं मिल रहा तो हमें अपने लैपटॉप में इंटरनेट ब्राउजर को ओपन करके pcdapension.aic.in इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। अब वेबसाइट के डैशबोर्ड में राइट साइड में माइग्रेशन इनटू स्पर्श लिखा हुआ होगा, उसके नीचे चेक स्टेटस की लिंक पर क्लिक करें। अब आपके सामने ऑप्शन सिलेक्ट करने का बॉक्स आ गया होगा। उसमें अब हम EPPO number, IC number, regimental number या जीपीएफ नंबर और बैंक अकाउंट का ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। इनमें से जो भी डिटेल डिफेंस पेंशनर के पास हो वो सिलेक्ट करें। फिर नीचे के बॉक्स में सिलेक्ट किए गए ऑप्शन का नंबर दर्ज करें, नीचे दिए गया कैप्चा कोड दर्ज करें और सबमिट के बटन पर क्लिक कर दे। अब आपके सामने पेंशनर की सारी डिटेल आ जाएगी। उसमें आप पेंशनर की सारी डिटेल देखें। अगर डिटेल सबमिट करने के बाद स्पर्श PPO Number नहीं दिख रहा, मतलब कि आए हुए डिफेंस पेंशनर का स्पर्श में माइग्रेशन नहीं हुआ। और अगर स्पर्श PPO Number के ऑप्शन में स्पर्श PPO Number दिख रहा है तो उनका स्पर्श में माइग्रेशन हो चुका है। तो वो स्पर्श PPO Number आप अपने पास नोट कर ले, क्योंकि अब स्पर्श PPO Number से ही उनका पेंशन मिलेगा।
तो दोस्तों, हम इन तीन प्रकार से स्पर्श पेंशनर का PPO नंबर जान सकते हैं। तो दोस्तों, इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए हमारी digital seva gujarat चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।